हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ चिकन momos की रेसिपी शेयर करूंगी। अगर आपने ये चिकन momos एक बार घर पे बना लिए तो आप बाहर के Momos बिल्कुल भूल जाएंगे, क्योंकि आज मैं आपके साथ एकदम Authentic momos की चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी एक एक डिटेलिंग के साथ। फिर आपकी दुकान वाली चटनी घर पे बनके बिल्कुल तैयार है। तो आइए इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Momos के लिए जो डो होता है उसको तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने मैदा लिया है, इसमें जाएगा half teaspoon salt, two spoon oil. Oil की वजह से जो हमारे Momos हैं सॉफ्ट रहेंगे और इसमें एक मॉइस्चर आएगा मैदा में। तो इसको हम गूंद लेंगे, हल्का हल्का पानी डालना है हमें, एक बार में पानी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डो है वो तैयार हो गया है। ये थोड़ा सा हमने सॉफ्ट ही रखा है, इस पर ऑयल लगा देंगे ऊपर से और इसको ढक के रहने देंगे 30 मिनट के लिए, इसको रेस्ट पे छोड़ देंगे। अब हम जो स्टफिंग है उसके लिए कुछ चीज़ें हमें चाहिए, उसको हम चॉप कर लेते हैं। 3 कलियाँ ली हैं लहसुन के मैंने, 2 हरी मिर्च ली हैं, 2 मैंने यहाँ पे प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के। इसको हम चॉपर में डाल के चॉप कर लेंगे। हमें चीज़ें ज़्यादा फाइन नहीं रखनी, हल्की हल्की दरदरी मोटी मोटी रखनी है। 300 ग्राम्स बोनलेस चिकन को पीस लिया है मैंने यहाँ पे, चॉप करी हुई चीज़ें उसमें डाल देंगे। 1 स्पून जाएगा इसमें सॉल्ट और 2 स्पून डालेंगे इसमें ऑयल, जिससे हमारा चिकन है वो भी जूसी रहेगा अंदर से। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हमें अपने Momos में कोई मसाला ऐड नहीं करना, इतनी ही चीज़ों से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे Momos में, क्योंकि हम बनाएंगे अपनी चटनी को बहुत स्पाइसी। तो यहाँ पे जो हमारा डो है वो एकदम सॉफ्ट हो गया है, इस तरह का हो गया है कुछ। हमें ठीक इसी तरह का डो चाहिए। और यहाँ पे मैंने सूखा मैदा भी ले लिया है। फिर मैंने यहाँ पे लोई ले ली है, कुछ इतनी बड़ी रखनी है हमें। और यहाँ पे मैं सूखा आटे का इस्तेमाल करूँगी ताकि हमारा जो आटा है उसमें लगे ना, क्योंकि हमारा आटा बहुत सॉफ्ट है। और यहाँ पे इस तरह से मैंने इसे पतला कर दिया। अब बेल लेंगे। अब बेलना कितना मोटा है हमें, बेलना हमें ज़्यादा मोटा नहीं बेलना, बिल्कुल मोटे Momos अच्छे नहीं लगते। इतना पतला होना चाहिए कि उसकी स्टफिंग बाहर ना निकले, इतना पतला होना चाहिए, ज़्यादा भी पतला नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं जो हमारा मैदा है, आउटर लेयर होगी वो अच्छी खासी पतली है, ज़्यादा भी पतली नहीं है ताकि वो उसकी स्टफिंग ना निकल जाए। तो यहाँ पे मैं एक इस्तेमाल कर रही हूँ गिलास का। गिलास लिया है मैंने, जिसकी जो किनार है वो थोड़ी सी शार्प है। हमारा गिलास भी थोड़ा बड़ा ही है, तो आप बड़े गिलास का इस्तेमाल करें ताकि हमारे जो Momos हैं उसमें स्टफिंग भरने में हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आप देख सकते हैं, अगर आप इस तरह से बनाते हैं तो आपके एक बारे में काफ़ी Momos बनके तैयार हो जाते हैं। अगर आप एक एक करके बनाएंगे तो काफ़ी टाइम लगता है। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करें। अब Momos में हम चिकन की स्टफिंग भर लेंगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, चारों तरफ हल्का हल्का सा पानी लगा लेना है, ज़्यादा पानी का भी इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि जो हमारा मैदा है बहुत जल्दी गीला हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। और वन बाय वन इस पर लेयर एक दूसरे के ऊपर चिपकाते रहनी है, जिससे हम जो चिकन वाले Momos जो मार्केट में मिलते हैं उनका डिज़ाइन कुछ इसी तरह से होता है। लंबे वाले Momos होते हैं चिकन वाले।
तो वन साइड में हमारी गेदर वाली डिज़ाइन रहेगी, वन साइड एकदम प्लेन रहेगा। अब आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का बनके हमारा Momos तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट डिज़ाइन है। आ, मैं दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ। वन बाय वन इस पर लेयर चढ़ानी है और चिपका देनी है आ, पानी की हेल्प से। और इसको इस तरह से वन साइड लेयर होगी और वन साइड जो हमारा एकदम प्लेन रहेगा Momos. और मैं सारे Momos सेम डिज़ाइन की ही बनाऊंगी, सारे हमने लंबे वाली शेप ही बनाई है सारे Momos की। तो हमारे इतने चिकन की स्टफिंग में करीब इतने खूब ढेर सारे हमारे Momos बन के तैयार हुए हैं। मैंने दो प्लेट में इसे निकाल लिया है। अब हम बनाएंगे चटनी, क्योंकि अभी हमें Momos को स्टीम नहीं करना, वरना हमारे Momos ठंडे हो जाएंगे, हमारी चटनी भी तैयार नहीं होगी। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं तीन टमाटर लाल वाले बड़े साइज़ के, हरा धनिया लिया है खूब ढेर सारा, और 19 से 20 लाल सूखी हुई मिर्चें डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डाल देंगे क्योंकि हम बाद में भी ऐड ऑन कर सकते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ें मिक्स कर देंगे और इसको हाई फ्लेम पे रख देंगे ढक्कन लगा के। हमें सब बॉईल करना है, जब तक बॉईल करना है जब तक हमारे टमाटर के छिक्कल उतर नहीं जाते। तो इन सारी चीज़ों को उबलने में 15 से 20 मिनट का टाइम लगेगा। फिर हम सारी चीज़ों को निकाल लेंगे छन्नी की हेल्प से। अब आप देख सकते हैं इसमें जो पानी बचा है इसी में हम स्टीम करेंगे अपने Momos. हाँ, जो ये हमारा पानी है इसको हम रख देंगे। तो अब यहाँ पे हम पहले चटनी पे फोकस करते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है वो टमाटर को एक मिक्सी में डाल लिया है। इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, ठीक है। फिर मैंने इसको पीस लिया है। अभी चटनी कंप्लीट नहीं हुई है। कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा तेल डालेंगे। फिर जो हमने अभी पीसा था उसको हम डाल देंगे कढ़ाई में और थोड़ा सा साथ ही साथ पानी भी डाल देंगे क्योंकि वो थिक था। इसमें जो भी मोटे मोटे चंक्स हो वो आप निकाल लें। कुछ लोग इसे छान लेते हैं मोटी वाली छन्नी से, पर छानने से जो हमारी चटनी है बहुत फाइन हो जाएगी, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। एक चम्मच डाला है विनेगर, एक चम्मच डाला है सोया सॉस। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम एक थोड़ी सॉसी वाली कंसिस्टेंसी के लिए हम बिल्कुल थोड़ा सा इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन स्पून कॉर्नफ्लावर लिया है, उसमें पानी ऐड कर लिया, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। फिर डाल देंगे हम Momos वाली चटनी में कॉर्नफ्लावर को, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लम्स नहीं बनने चाहिए, आप इस तरह से मिक्स करते रहें। फिर इसमें डालेंगे बहुत सिंपल सा इंग्रेडिएंट्स टमाटो केचप, बिल्कुल थोड़ा सा एक चम्मच डालेंगे करीब, बट इसमें जाता ही जाता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर आप इस मेथड से बनाते हैं चटनी बहुत ज़बरदस्त बनके तैयार होती है। अगर ये आप चटनी स्टोर करके रख ली आपने तो आपका जी चाहेगा हर रोज़ आप Momos बनाएं घर पे। और ये चटनी को ये बहुत ज़्यादा बन गई ऑफ कोर्स, तो मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में और बाकी जितनी मुझे चाहिए थी वो मैंने निकाल ली है। अब हम अपने Momos को रेडी कर लेते हैं क्योंकि हमारी चटनी बिल्कुल तैयार है। तो Momos को हम स्टीम करने के लिए स्टीमर लिया है मैंने, यहाँ पे ऑयल को ग्रीस कर दिया है। आप चाहें तो बटर पेपर भी लगा सकते हैं। और सारे Momos मैंने स्टीमर में रख दिए हैं और मैंने यहाँ पे पानी भी बॉईल होने रख दिया था। पानी जैसे ही बॉईल होना स्टार्ट हो जाएगा हम अपने Momos रख देंगे स्टीमर में।
और इसको स्टीम होने देंगे। करीब ये 20 से 25 मिनट में ये हो जाएंगे, अच्छी तरह से स्टीम हो जाएंगे। आप अगर आपको फ्राई खाने हैं आप 10 मिनट तक स्टीम करें और फिर इसको फ्राई कर लें। तो ये मज़ेदार से हमारे Momos बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त जूसी एकदम मज़ेदार से Momos बने हमारे। तो हम सेकंड बैच भी मैंने इसमें लगा दिया है। ये स्टीम होता रहेगा जब तक हम यहाँ पे Momos सर्व करते हैं। तो आइए देखते हैं Momos हमारे कैसे बने हैं। हमारे Momos बिल्कुल भी बिगड़े नहीं हैं। आप देख सकते हैं डिज़ाइन वैसी की वैसी ही जैसे हमने बनाया था और आउटर लेयर जो है वो बहुत मज़ेदार सी पतली है। हमारा अंदर का जो चिकन है वो भी बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट है और इसे खाएंगे हम अपनी ऑथेंटिक चटनी के साथ। ज़बरदस्त हमारे Momos बनके तैयार हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो लाइक this video. ऐसे ही बहुत सारी अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए do subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care of yourself.